My dear student, अस्सलाम वालेकुम। हम the journey of chocolate chapter 3 की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। जर्नी का मतलब होता है सफ़र, और हम जो है वो चॉकलेट जो है कोको ट्रीज से इसका सफ़र शुरू होता है और फिर इसमें से फलियों में से बीज निकाले जाते हैं, बीज को साफ़ किया जाता है, इसे क्रश किया जाता है, फ्लेवर ऐड किए जाते हैं और फिर इसे डिब्बों में पैक करके आप बाज़ार से ख़रीदते हैं। तो इसी तरह हमारी ज़िंदगी भी एक सफ़र है। हम पैदा होते हैं, स्कूल जाते हैं, काम करते हैं और दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो ज़िंदगी का सफ़र अच्छी तरह गुजारने के लिए हमें सीधे रास्ते पे चलना चाहिए और वो सीधा रास्ता हमें कैसे पता चलता है? वो कुरान मजीद को समझ के पता चलता है। कुरान सिर्फ सवाब की किताब नहीं है बल्कि समझ के अमल करने की किताब है, जिससे हमारा सफ़र खुशगवार हो सकता है और इंशाल्लाह फिर उसके आखिर में हमें मंजिल भी अच्छी मिलेगी। हम अपने सबक की तरफ आते हैं। आज हमारा टॉपिक है my favourite food and why. मेरी पसंदीदा खुराक क्या है और मैं क्यों इसको पसंद करता हूँ। I love to eat. आपको भी जो है खाना पसंद होगा, मुझे तो खाना बहुत अच्छा लगता है। I love to eat. The food gives us energy. आपको पता है कि जितने काम हम करते हैं, सोते हैं, जागते में खेलते हैं, बुक रीडिंग करते हैं, जितनी भी एक्टिविटीज़ करते हैं, हमारे जिस्म को एनर्जी की या ताकत की, तवानाई की ज़रूरत होती है। तो ये एनर्जी जो है हमें फूड देती है। The food gives us energy. Without food there is no life. अगर हमें खुराक ना मिले तो हम हम ज़िंदा नहीं रह सकते। तो फूड जो है वो हमारी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। There are so many dishes available in today's world. आज की दुनिया में तरह तरह की डिशेस अवेलेबल हैं। आप जो हैं वो घर में पका हुआ खाना बाज़ार से भी मंगा सकते हैं, मार्केट में जाएं तो पैकेज फूड भी मिलती है, तो हमें अवॉइड करना चाहिए। हमें पैकेज फूड जो ये क्रिस्प और ये चीज़ें जिसमें केमिकल्स मिले होते हैं, ये हमारी सेहत को तबाह करते हैं, ये नहीं खाने चाहिए। Among the number of foods, बहुत सी खुराक के अंदर fruit and vegetable salad is my favourite food. Fruit और फल और जो सब्जियां हैं उनका सलाद मेरी पसंदीदा खुराक है। It taste and smells fabulous. इसका मज़ा और इसकी खुशबू बहुत ज़बरदस्त है। It looks yummy, और ये खाने में भी बहुत मज़े की होती है और देखने में भी। Fruits and vegetables are full of nutrients and fibers and they are eaten raw. There is large variety one can choose. Fruits और वेजिटेबल्स जो हैं वो ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं और उनमें फाइबर भी होता है और ये आमतौर पर बग़ैर पकाए खाए जाते हैं। There is a large variety, इनकी बहुत ज़्यादा अकसाम हैं जिनमें से हम चूज़ कर सकते हैं। तो जितने भी हमें न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं ग़िज़ाई अज्जा होते हैं, जैसे potassium, vitamin A, folate, fibre, vitamin C और मैग्नीशियम, ये सारी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में पाए जाते हैं। Fruits and vegetables strengthens your immune system. Immune system जो है हमारे जिस्म का वो सिस्टम है जो बीमारियों के ख़िलाफ़ हमारी मदद करता है और जो जरासीम होते हैं उनको हमारे जिस्म में दाखिल होकर बीमारी से रोकता है। तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में ऐसे अज्जा होते हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम या मुदाफ़ती सिस्टम को मजबूत करते हैं। हमारा मुदाफ़ती सिस्टम मजबूत होगा तो हम बीमारियों से भी बचे रहेंगे। Fruits and vegetables help you living a healthy life. तो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो हैं वो आपको एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने में मदद देते हैं। तो इसलिए आपको कम अज़ कम पाँच कप से सात कप तक रोज़ाना फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाने चाहिए अगर आप जो है वो सेहतमंद रहना चाहते हैं। तो इसका बहुत सा आसान तरीका है कि आप क्रिस्प और जूस पीने की बजाय उतने जब आपको भूख लगे तो आप फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाएं। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।